अभी हम हैं लचमनपुवात्टे गाउं इस मुझी थि इस गाउ के वीधिली के लिए आद 530 महीनाPower पहले एक वीडियो बनाया था आज की कहानी है बिहार के लक्षमनपूर बाथे गाउं की लक्षमनपूर बाथे गाउं पतना से कुछ 125 किलोमेटर दूर सो नदी के किनारे बसे अर्वल जिले में है लक्षमनपूर बाथे वही गाउं जहां 23 साल पहले एक दिसंबर 1997 की कोहरे वाली रात को अपकास मिलिटन्ट और्गनाजेशन रणवीर सेना के लोगों ने 58 दलितों का नरसंगार किया था मारे गए लोगों में 16 बच्चे और 27 महिलाएं भी शामिल थी इस नरसंगार के बाद कुछ समय तक लक्षमनपूर बाथे को काफी अटेंचन मिला नेताओं ने गाओं के दोरे किये और विकास का आश्वासन दिया और गाओं मीडिया की सुर्ख्यों में रहा समय बीटा गया लेकिन विकास की गाड़ी लेख्वनपूर बाथे की राह मुडी ही नहीं सालों की सरकारी उदासींता ने लोगों के मन में बसे खौफ समय बाथार के लिए लोगों के पास हो गया लेकिन हरजन के टोला में अज तक नहीं आगा समुदाएक मीडिया और मेंस्टीम मीडिया में ये एक बड़ा फर्ख है हम हमेशा समुदाएक को साथ लेकर काम करते हैं हमारे समबादाता की शक्ती होती है उसका कैमरा और उसके पीछे खड़ा समुदाये और जब समुदाये का साथ मेंस्ट्रीम मीडिया नहीं देता तब हमारे साथ ही समुदाये के लिए काम करते रहते हैं हम हर मुद्दे का follow up करते हैं और साथ ही बदलाव के लिए लड़ते हैं चाहे उसमें सालों ही क्यों न लग जाएं। बाथे भी एक ऐसा गाउं है इसका साथ सामुदाइक मीडिया ने नहीं छोड़ा। जफर ने बाथे की बिजली की समस्या पे वीडियो बनाया और उसे संबंदित अधिकारियों को दिखाया। वीडियो दिखाते वक्त कैमरे पर अधिखारियों से पूछा गया कि इस समस्या के निवारन के लिए वो क्या करेंगे और उनके जवाब को भी वीडियो डॉक्यूमेंट किया गया। जफर ने बाते की बिजली की समस्या को हल करने के लिए सरकारी दफ्तरों में जाकर सरकार द्वारा नियुक्त की गई एजेंसी के लोगों से बात कीूमें गाओं के दबंग लोगों का डर था जिस वज़े से वो काम करने से कत्रा रहे थे। लेकिन जफर ने हिम्मत नहीं हार की और समुदाएगे लोगों से बात कीूमे की लोगों ने बताया की बिजली न रहने का एक कारणी ये भी है यहां का समुदाएग बिजली आफिस तक नहीं जाता है। हम नरे कुछ जाना चाहिए वहां पर आप लोग क्यों नहीं जा पाते हो बोलते हैं कि यहां पर दो तीन तरह के लोग रहते हैं इनका तीनों का जो टक्राव है इस वज़ा से कोई बदलाव के परकरिया में आगे नहीं बढ़ता है तो मैंने कहा कि ठीक है मैं इसे देखता हूं मैं गया वहां पर कुछ लोगों से बात किया जिसमें एक राम नरायन जी है हम उनसे बात किया तो उन्होंने बिस्तार पुरोग बताया हम कहा कि आप काम करो हम देखते हैं बात करके फिर हम समुदाय के लोगों से बात किया और यह जो तीनों तबके के लोग थे तीनों से हमार बात करने पर मामले हल होते हैं और जिनका डर था उन लोगों ने भी सहयोग किया आखिरकार जफर की मेहनत और परसीवरंस रंग लाई और आज बाथे में आजादी के बाद पहली बार बिजली पहुंची है जफर को बाथे में बिजली लाने में एक साल से भी ज्यादा का समय लगा लेकिन इस बदलाव से न सिर्थ बाथे में बिजली आई बलकि बाथे से जुले तीन गावों में भी बिजली की समस्या दूर हुई पहले आपे बिजली नहीं थी अभी क्या है? इस बदलाव ने 2000 से भी ज्यादा लोगों को सालों से चली आ रही बिजली की समस्या से दूर किया कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं जो अपने से जुड़े नामों को भी मलिन करने की शमता रखती हैं बाते नाउमीदी का पर्याइवाची नहीं है वहां के लोग भी हम आप जितना ही बढ़ना चाते हैं विकसित होना चाते हैं उनका साल भर तक कोशिश करना, लड़ना ये सिद्ध करता है कि उनका विश्वास अभी जिन्दा है जफर समुदाय के इसी विश्वास के जरिए ये बदलाव लाप आए जफर की ही तरह हम आप भी अपने समुदाय की आवास को बुलंद करके कर सकते हैं इंडिया को फिक्स